गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज एक हम लोग महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ हैं। इसमें पूछ रहा है कि जेट स्ट्रीम क्या है और भारतीय मानसून इससे कैसे प्रभावित होता है। और यह टॉपिक कौन सा है, तो ज्योग्राफी का है। और हम लोग क्या कर रहे थे, तो बीपीएससी मेन की तैयारी कर रहे थे। उसमें ज्योग्राफी कहाँ आता है, तो यह बीपीएससी का जो जीएस पेपर टू होता है उसी का एक यूनिट है। तो शुरू करते हैं। जेट स्ट्रीम पूरे पृथ्वी पर मुख्यतः चार जेट, जेट स्ट्रीम पाए जाते हैं। कौन कौन देख लीजिए, यह पृथ्वी है, यह विषुवत रेखा है, ये एक पोलर जेट, जेट स्ट्रीम नॉर्थ और एक साउथ वाला रहता है, और उसी के साथ साथ तेईस डिग्री नॉर्थ और तेईस डिग्री साउथ में भी लगभग इसी के आसपास यह दो जेट स्ट्रीम पाए जाते हैं। और आगे देखिए, जेट स्ट्रीम या जेट धाराएं ऊपरी वायुमंडल में और विशेषकर समताप मंडल में तेज गति से प्रवाहित होती हैं या बहने वाली हवाएं हैं। और ये कैसे चलेंगी, ये कन्वेयर बेल्ट जानते हैं उसी की तरह, यानी यह कोई जरूरी नहीं कि सीधा, यह इस तरह से चलता है स्पाइरल। और यह कोई चौड़ा नहीं है, यह लंबा है, यह पूरे पृथ्वी को घेरे हुए है, लेकिन यह पतली एक कही यह पाइप की समान होती है और इसमें हवाएं बहुत तीव्र गति से चलती हैं। और नाम ही है जेट, यानी यह 300 किलोमीटर से लेकर 800 किलोमीटर तक इसका स्पीड होता है। इनके प्रवाह के दि, की दिशा जलधाराओं की तरह निश्चित होती है, इसलिए इसे जेट स्ट्रीम का नाम दिया गया है। जेट स्ट्रीम धरातल से ऊपर यानी 6 से 14 किलोमीटर की ऊंचाई पर लहरदार इस तरह से रूप में चलने वाली एक वायुधारा है। और इस वायुधारा का संबंध धरातल में चलने वाली पवनों के साथ भी जोड़ा गया है। और भारतीय जलवायु को प्रभावित करने वाले अनेक कारक हैं, जैसे अक्षांशीय स्थिति और आकार, उच्चावच की भिन्नता यानी हाइट का डिफरेंस, और अक्षांश तो जानते ही हैं कि विषुवत रेखा पर रहेंगे तो वहाँ पर गर्म है और पोल पर चले जाएंगे 90 डिग्री पर तो वहाँ पर फिर पूरा जमा हुआ है सब कुछ। वायु दाब यानी लो प्रेशर और पवन की समय अनुसार बदलती प्रकृति, जिसके कारण क्या होता है तो मानसून और लू आदि का जन्म होता है। जेट सॉरी जल और स्थल का वितरण अथवा समुद्र से निकटता की दूरी, समुद्र के पास है तो वहाँ पर समुद्री प्रभाव होगा तो तापमान स्थिर है, वहीं वहीं केंद्र में जाएंगे यानी समुद्र से दूर महाद्वीप के केंद्रीय भाग में तो वहाँ पर तापांतर बहुत अधिक हो जाएगा। और पांचवा होता है जेट वायु धाराओं का प्रभाव। अन्य कारकों की तरह जेट वायु धाराओं का प्रवाह सॉरी प्रभाव भी भारतीय मानसून पर व्यापक है। ये मानसून के कमजोर तथा तीव्र होने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इतिहास देखिए, अब जेट स्ट्रीम पता कैसे चला, तो यह बात है द्वितीय विश्व युद्ध के समय में ही जेट स्ट्रीम नामक एक वायुधारा की जानकारी मिली थी। इस वायुधारा की जानकारी दरअसल 1945 में मिली थी, लेकिन उन्नीस सौ उनचास में इस जेट स्ट्रीम के साथ विश्व जलवायु के संबंधों को भी जोड़ा गया था। और होता क्या है कि जेट स्ट्रीम पता कैसे चला? जब अमेरिकी बम वर्षक जापान पर जाते थे तो उनको जाने में बहुत समय लग जाता था और वो रिटर्न आते थे तो बहुत जल्दी आ जा, आ जाते थे। तो उनको लगा ज़रूर कुछ मैटर है, कुछ बात है। तब वही बाद में पता चला कि एक हवाओं का इसमें एक चैनल है जो हवा इसमें चल रही है, जिस कारण बाद में इसका नाम जेट स्ट्रीम पड़ा और इसके बारे में विशिष्ट जानकारी प्राप्त हुई। जेट स्ट्रीम के प्रकार, पूरे विश्व में जेट स्ट्रीम के चार प्रकार हैं, जान गए। पर भारत के संदर्भ में यदि देखा जाए तो जेट स्ट्रीम दो प्रकार के होते हैं। एक पछुआ यानी पश्चिमी जेट स्ट्रीम जो 20 से 35 डिग्री उत्तर में है यानी, और दूसरा पूर्वी जेट स्ट्रीम, यह 8 डिग्री से 35 डिग्री उत्तर में स्थित है। अब ऐसा उत्तर ही क्यों? क्योंकि भारत है तो उत्तरी गोलार्ध में है। और पश्चिमी, यहाँ देखिए वेस्टर्ली यानी पश्चिमी जेट स्ट्रीम, यह अस्थायी जेट स्ट्रीम है, यह सालों भर चलता है। इसके प्रवाह की दिशा पश्चिमोत्तर भारत से लेकर दक्षिणी पूर्व भारत की ओर होती है। और पश्चिमी जेट स्ट्रीम का संबंध सूखी, शांत और शुष्क हवाओं से है। यह शीतकाल की आंशिक वर्षा के लिए उत्तरदायी भी है, यानी कैस्पियन सागर से या यूरोप में जब विक्षोभ उत्पन्न होता है और भारत में वर्षा होती है तो अब वही यही कराती है कौन? पश्चिमी जेट स्ट्रीम, जो शीतकाल की कृषि के लिए बहुत उपयोगी है, यानी रबी की फसल के लिए। और दूसरा है पूर्वी जेट स्ट्रीम। तो पश्चिमी जेट स्ट्रीम के ठीक विपरीत पूर्वी जेट स्ट्रीम की दिशा दक्षिण पूर्व, यानी दक्षिण पूर्व यानी इधर दक्षिण पूर्व से लेकर पश्चिमोत्तर भारत की ओर होती है। ऐसे चलेगा यह इस, इस टाइप का, क्लियर है। और यह अस्थायी है, यानी यह पूर्वी तो यह गर्मी के दिनों में है, यानी समुद्र से पानी अब स्थल की तरफ आएगी हवा। इसका प्रभाव जुलाई, अगस्त, सितंबर में ही देखा जा सकता है। पूर्वी जेट स्ट्रीम भारत में मूसलाधार वर्षा के लिए उत्तरदायी है। जैसा कि वैज्ञानिकों का अनुमान है, संपूर्ण भारत में जितनी भी वर्षा होती है उसका चौहत्तर परसेंट हिस्सा जून से सितंबर महीने तक होता है और यह पूर्वी जेट स्ट्रीम से ही संभव हो पाता है। पूर्वी जेट स्ट्रीम जेट यह गर्मी में यानी उत्पन्न होता है, अतः यह हवा गर्म होती है, इसलिए इसके प्रभाव से सतह की हवा गर्म होने लगती है और गर्म होकर हवा तेजी से ऊपर उठने लगती है, यानी लो प्रेशर क्रिएट होगा। तो स्थल पर क्या हो गया अब? तो लो प्रेशर क्रिएट हो गया। अब क्या होगा? स्थल पर हवाएं इस क्षेत्र को हवाएं भरने के लिए दूर से दौड़ेंगी, तो समुद्र की हवाएं अब इस तरह से यहाँ पर आ गई। तो आ गई तो क्या होगा? नमी भी लाएंगी और नमी लाएंगी तो अब वर्षा होगा। कहाँ होगा? तो भारत में वर्षा होगी। निम्न वायुदाब का क्षेत्र बन जाता है। इस निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर अरब सागर से नमी युक्त उच्च वायुदाब की हवाएं चलती हैं। इसी तरह से चलती है, ये मानसूनी हवाएं इसी तरह से न आएंगी। और भारत के जो ईस्ट भारतीय पूर्वी क्षेत्र है वहाँ पर ये हवाएं इस तरह से मूव करके इंटर करती है अंदर।
आगे देखिए, अरब सागर से चलने वाली यही नमी युक्त हवा भारत में दक्षिणी पश्चिमी मानसून के नाम से जानी जाती है। तो क्लियर हो गया। अगले बार मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आशा करते हैं कि अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।